Hello everyone, uh, uh, welcome to this uh, course. Uh, आज हम लोग लिनक्स में लिनक्स सिस्टम में प्रोसेसेस को कैसे मैनेज करते हैं, ठीक है, उस चीज़ को समझेंगे, राइट। सो हम लोग डिस्कस करेंगे कि प्रोसेस क्या होता है, ठीक है, और लिनक्स सिस्टम बेसिकली प्रोसेसेस को कैसे हम मैनेज करते हैं, मतलब कैसे हम प्रोसेसेस क्रिएट करते हैं, कैसे प्रोसेसेस को किल करते हैं, तो ये सब सारी चीज़ें देखेंगे, ठीक है। तो हम लोग शुरू करते हैं, right. So my name is Vinay Vishwas, right. So let us continue with the lecture, right. So let us see हम लोग क्या डिस्कस करेंगे इस चीज़ को पहले uh, एक बार समझ लेते हैं, राइट। लर्निंग ऑब्जेक्टिव क्या होगा इस लेक्चर में, राइट। सो पहले हम लोग देखेंगे कि बेसिकली प्रोसेस क्या होता है, प्रोसेस को समझेंगे, ठीक है। एंड उसके बाद हम लोग देखेंगे कि डिफरेंट टाइप ऑफ प्रोसेसेस क्या होते हैं, ठीक है। सो पहले प्रोसेस समझेंगे, फिर कितने तरह के प्रोसेस होते हैं इस चीज़ को हम लोग समझेंगे, ठीक है। फिर हम लोग समझेंगे कि जो प्रोसेसेस होते हैं उनके बहुत सारे प्रॉपर्टीज होते हैं जिसको एट्रीब्यूट्स बोलते हैं, तो वो सारे एट्रीब्यूट्स क्या होते हैं उसको हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। फिर हम लोग बहुत सारे कमांड पढ़ेंगे जो प्रोसेस से रिलेटेड हैं, ठीक है। वो सारे कमांड को हम लोग एक्सप्लेन करेंगे और देखेंगे कैसे वो लिनक्स में यूज होता है। तो कुछ एग्जाम्पल जैसे लिया है यहाँ पे, ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं, fork, kill, right, free D F, right. So ये बहुत सारे कमांड है जिसको हम लोग आगे पढ़ेंगे, ठीक है। सो पहले हम लोग लेकिन समझेंगे कि बेसिकली प्रोसेस क्या होता है, ठीक है। पहले हम लोग प्रोसेस समझेंगे, प्रोसेस के टाइप समझेंगे, उसके बाद आगे हम लोग कमांड यूज करेंगे, ठीक है। सो प्रोसेस बेसिकली आपने पढ़ा होगा प्रोसेस क्या होता है, ठीक है। तो इस चीज़ को मैं एक बार फिर से रिव्यू करता है कर रहा हूँ। बेसिकली प्रोसेस का मतलब होता है कोई भी जैसे प्रोग्राम होता है, ठीक है, प्रोग्राम को अगर आप मेमोरी एलोकेट कर देते हैं, दैट बिकम ए प्रोसेस, ठीक है। कोई प्रोग्राम अगर उसको आप मेमोरी एलोकेट करते हैं तो वो बेसिकली वो प्रोसेस बन जाता है, ठीक है। तो ऐसा बोल सकते हैं कि एक प्रोग्राम अगर रन करना शुरू कर देता है, दैट बिकम ए प्रोसेस, ठीक है। कोई भी प्रोग्राम अगर आप उसको रन कराने लगते हैं तो वो क्या होता है, प्रोसेस बन जाता है, ठीक है। तो बेसिकली प्रोग्राम का यहाँ पे मतलब होता है क्या, प्रोग्राम का मतलब यहाँ पे होगा एग्जीक्यूटेबल कोड या ऑब्जेक्ट कोड, ठीक है। अगर हम बात करें तो एग्जीक्यूटेबल कोड या ऑब्जेक्ट कोड वो कोड होता है, वो प्रोग्राम होता है जो कंप्यूटर पे रन कर सकता है, ठीक है। वो क्या होता है, बेसिकली मशीन इंस्ट्रक्शंस होते हैं, ऑब्जेक्ट कोड या एग्जीक्यूटेबल कोड, ठीक है। तो उसको हम प्रोग्राम बोलते हैं, ठीक है।
तो उसी प्रोग्राम को या ऑब्जेक्ट कोड को अगर आप मेमोरी में लोड करते हैं, that become a process. जब वो रन करना शुरू होता है, रन कैसे करेगा? जब तक उसको आप रैम में या मेमोरी में लोड नहीं करेंगे, ठीक है। So a program in execution become a process. किसी भी प्रोग्राम को अगर आप रन कराते हैं तो क्या होता है, ऑब्जेक्ट वो प्रोसेस बन जाता है, ठीक है। एक सिंपल सा एग्जांपल, जैसे कि आपने डॉट सी या डॉट सी पी पी बहुत सारा प्रोग्राम रन कराया होगा, ठीक है। So dot C dot C P P क्या होता है, they are basically high level program, ठीक है। इसको हम कंप्यूटर प्रोग्राम नहीं बोल सकते, इसको हम क्या बोलते हैं, हाई लेवल इंस्ट्रक्शंस होते हैं, क्योंकि इसको क्या करते हैं हम कंपाइल कराते हैं, ठीक है। कंपाइलेशन के बाद क्या जो मिलता है मुझे, ए डॉट आउट फाइल मिलता है, ठीक है। तो ये जो ऑब्जेक्ट कोड है इसी को हम प्रोग्राम बोलते हैं। तो प्रोग्राम का मतलब बेसिकली ऑब्जेक्ट कोड जो कि इसमें बाइनरी इंस्ट्रक्शंस हो, जो कंप्यूटर पर डायरेक्टली रन कर सकता है। जैसे डॉट सी या डॉट सी पी पी, ये फाइल कभी भी कंप्यूटर पर रन नहीं करेगा, ठीक। क्यों? क्योंकि ये बेसिकली हाई लेवल इंस्ट्रक्शंस होते हैं, ठीक है। इसको कंप्यूटर नहीं समझता है। इसको क्या करते हैं हम, ट्रांसलेट करते हैं कंपाइलर का यूज करके प्रोग्राम में, जो कि बेसिकली ऑब्जेक्ट कोड या एग्जीक्यूटेबल कोड होता है, ठीक है। तो ये जो प्रोग्राम होता है, ठीक है। अब इस प्रोग्राम को जब आप रन कराते हैं, कैसे रन कराते हैं, dot slash A dot out का यूज करके। तो ये जब प्रोग्राम रन करना शुरू होता है, ठीक है, प्रोग्राम इन एग्जीक्यूशन, तो ये program it become now a process, ठीक है। तो जैसे रन कराते हैं, रन कैसे कराते हैं इसको, आप क्या करते हैं, रैम में लोड करते हैं और इसमें जो भी इंस्ट्रक्शंस हैं, बाइनरी इंस्ट्रक्शन है, वो वन बाय वन एग्जीक्यूट करना शुरू होता है। सो जो कोई भी प्रोग्राम अगर एग्जीक्यूट करने लगता है, then it become a process, right. So I think the concept of process is clear कि प्रोग्राम क्या है, प्रोसेस क्या है, ठीक है। सो, यहाँ पे उसी चीज को लिखा है कि process is basically instance of computer program executed, ठीक, बाय the computer. और एग्जीक्यूशन एक थ्रेड में हो सकता है या मल्टीपल थ्रेड में हो सकता है। हो सकता है कि जो कंप्यूटर प्रोग्राम है एक थ्रेड में रन कर रहा हो और हो सकता है उसके साथ कई थ्रेड एसोसिएटेड हो, ठीक है। सो उससे डिफरेंस नहीं पड़ता है, as long as it is a program. हो सकता है कि वो एक थ्रेड में रन कर रहा हो और हो सकता है कि वो मल्टीपल थ्रेड में रन कर रहा हो, ठीक है। जैसे हो सकता है यहाँ पे थ्री थ्रेड में वो एक प्रोग्राम रन कर रहा हो। तो as long as it is in execution in one thread और सेवरल थ्रेड, ठीक है, ये क्या है बेसिकली, ये प्रोसेस है, ठीक है। सो बेसिकली अगर यहाँ पे हम बोले तो, अ, प्रोग्राम और प्रोसेस में जो डिफरेंस है वो बेसिकली एक्टिविटी का है, ठीक है। एक्टिविटी का मतलब कि प्रोग्राम बेसिकली क्या होता है, पैसिव कोड होता है। जैसे डॉट ए डॉट आउट अगर आपने लिखा है वो क्या है, बेसिकली पैसिव कोड है, ठीक है? लेकिन अब वही कोड जब रन करना शुरू हो जाता है तो क्या होता है उसके साथ? वो एक्टिव कोड हो जाता है, उसके साथ एक्टिविटी एसोसिएट हो जाता है। ठीक है? बहुत सारे इंस्ट्रक्शन सीक्वेंस में एग्जीक्यूट होते हैं तो अगर एक्टिविटी एग्जीक्यूट एसोसिएट हो गया program कोड के साथ तो that become basically a process. ठीक है? तो यहाँ पे उसी एग्जांपल को अगर हम समझे प्रीवियस एग्जांपल को तो बेसिकली जैसे ए डॉट आउट बेसिकली क्या होता है? This is a program so this is basically passive collection of instruction ठीक है? इसमें जो इंस्ट्रक्शन होते हैं, अगर आपने program को कंपाइल करके रखा है तो जैसा है वैसा ये पड़ा रहता है। इसके साथ किसी भी तरह का एक्टिविटी नहीं होता है। एक्टिविटी तब होगा जब ये एग्जीक्यूशन इसका शुरू होगा, जब ये रैम में लोकेट हो जाएगा या रैम में ये program लोड हो जाएगा और ये सीपीयू इसको मिल जाएगा एग्जीक्यूशन के लिए। तो उसके साथ क्या होता है ये एक्टिविटी एसोसिएट हो जाता है। तो उस सिचुएशन में क्या होता है बेसिकली ये program रन करना शुरू हो जाता है एंड ये it become a process, right. तो ऐसा हो सकता है कि प्रोसेस का मतलब ऐसा नहीं है कि एक program के करस्पॉन्डिंग एक ही एक ही प्रोसेस हो सकता है। ऐसा हो सकता है कि एक program के करस्पॉन्डिंग सेवरल प्रोसेस हो सकता है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे एक एग्जांपल हमने लिया है कि जैसे एक कोई program है, जैसे सी या सी प्लस का program है, इसको क्या करिए कि आप सेवरल टर्मिनल ओपन कर लीजिए। जैसे मैं लिनक्स की बात कर रहा हूं तो सेवरल आप टर्मिनल ओपन कर लीजिए, ठीक है, और सब में क्या करिए इसी को रन कराइए, dot slash A dot out. तो जितना टर्मिनल ओपन करके जितनी बार ये program आप रन कराना है जितने टर्मिनल विंडो में, उतना ही क्या होगा उस प्रोसेस हो गया। program एक ही है लेकिन उतना प्रोसेस हो गया। प्रोसेस का नंबर जितना नंबर ऑफ टर्मिनल विंडो में रन कर रहा है उतना हो गया। जैसे अगर थ्री टर्मिनल विंडो में अगर आप ए डॉट आउट को रन करा रहे हैं तो यहाँ पे बेसिकली थ्री प्रोसेसेस हो गए, सब में एक एक प्रोसेस रन कर रहा है, ठीक है। उसी तरह से दूसरा एग्जाम्पल मान लीजिए अगर आपने कोई ब्राउजर ओपन किया है, ठीक है, अगर ब्राउजर का थ्री विंडोज आपने ओपन किया है, जैसे मोजिला है ब्राउजर या क्रोम है, तो अगर थ्री क्रोम ब्राउजर आपने ओपन कर रखा है, ठीक है, so they are basically example of three processes. लेकिन program क्या है, एक ही है, program एक ही है, वो क्या है, मोजिला ब्राउजर या क्रोम ब्राउजर, ठीक है। सो program एक है but processes can be several, ठीक है। सो जितनी बार आप जितना एग्जीक्यूशन उसका इंस्टेंस ऑफ एग्जीक्यूशन होगा उतना ही प्रोसेसेस होंगे, ठीक है। सो यहाँ पे समराइज किया है प्रोसेसेस को। जो पहली चीज जो है वो है कि ये क्या है, instance of one or more related task executing on a computer, ठीक है। The second thing is कि प्रोसेस और program सेम नहीं, जैसा कि हम लोगों ने देखा, ठीक है, process and program is not same. Program को अगर आप मेमोरी में लोड कर देते हैं तो उसके साथ क्या होता है, कुछ एक्टिविटी एसोसिएट कर जाता है। मतलब program को अगर रैम सीपीयू मिल गया तो ये क्या हो गया, प्रोसेस बन गया। और command and process they are also not the same thing, क्योंकि ऐसा हो सकता है कि एक कमांड अगर आपने स्टार्ट किया या रन कराया तो उससे सेवरल प्रोसेसेस क्रिएट हो सकते हैं, ठीक है। सो ए सिंगल कमांड में actually start several processes simultaneously, ठीक है। तो program और प्रोसेस सेम नहीं है, कमांड और प्रोसेस सेम नहीं है, ठीक है।
राइट। जैसे हम लोग लिनक्स सिस्टम बोलते हैं कमांड, कमांड देना, तो ऐसा हो सकता है कि आप समझ सकते हैं कि एक कमांड आप ऐसा कह सकते हैं एक कमांड एक प्रोसेस को क्रिएट करेगा, लेकिन ऐसा नहीं है। ऐसा हो सकता है कि एक कमांड से सेवरल प्रोसेसेस क्रिएट होंगे, ठीक है। So command and process are not same thing, similarly program and process are not same thing, ठीक है। अब प्रोसेस क्या हो सकता है, इंडिपेंडेंट हो सकता है एक दूसरे से और रिलेटेड भी हो सकता है। सो रिलेटेड और इंडिपेंडेंट का मतलब यह हुआ कि अगर दो प्रोसेस जैसे ए और बी अगर प्रोसेस है, जैसे एक प्रोसेस ए है दूसरा प्रोसेस बी है, ठीक है। सो इंडिपेंडेंट है, इसका मतलब क्या हुआ कि एक का एग्जीक्यूशन दूसरे को अफेक्ट नहीं करेगा, ठीक है, एक का एग्जीक्यूशन से दूसरा अफेक्ट नहीं होने वाला है, ठीक है। सो ए अगर बी इंडिपेंडेंट है तो ए का एग्जीक्यूशन कैसे हो रहा है, ठीक है, उससे बी अफेक्ट नहीं होगा। उसी तरह बी का एग्जीक्यूशन कैसे हो रहा है उससे ए अफेक्ट नहीं होगा, ठीक है। सो they are independent, ठीक है, ठीक है। ऐसा हो सकता है कि दो प्रोसेसेस का जो रनिंग स्टेटस है एक दूसरे को अफेक्ट कर सकता है, जैसे ए और बी है तो ऐसा हो सकता है कि ए अगर फेल कर गया तो बी भी फेल कर जाए या बी स्टॉप कर जाए, ठीक है, या बी मान लीजिए कि ये स्टॉप कर गया एबनॉर्मली तो हो सकता है कि ये भी स्टॉप कर जाए, ठीक है। तो आगे हम लोग देखेंगे कि ऐसा हो सकता है कि प्रोसेस इंडिपेंडेंट हो सकते हैं या रिलेटेड हो सकते हैं, ठीक है। तो इसी ऐसा भी हो सकता है या इस कि एक प्रोसेस अगर फेल कर गया तो दूसरा अफेक्ट नहीं होगा, या फेल कर गया तो दूसरा अफेक्ट होगा, ठीक है। तो ये सब सारी चीजें, ये बहुत सारे एस्पेक्ट प्रोसेस के साथ हैं, इस चीज को हम लोग आगे डिस्कस करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे है कि प्रोसेस, जैसा कि हम लोगों ने देखा कि प्रोसेस बेसिकली क्या है, एक प्रोग्राम को अगर आप रिसोर्सेज अगर आप कुछ एलोकेट करते हैं तभी वो प्रोसेस बनता है। जैसे कौन सा रिसोर्सेज, जैसे रैम मेमोरी में अगर प्रोग्राम को आप लोड करते हैं, ठीक है, और इसको सीपीयू मिलता है तभी तो प्रोग्राम रन करेगा। प्रोग्राम रन करने का मतलब क्या हुआ कि इसको सीपीयू मिल गया, ठीक है। तो जनरली प्रोग्राम प्रोसेस तब बनता है जब इसको आप रैम में लोड कर देते हैं, और प्रोसेस एग्जीक्यूट करना शुरू कब करता है प्रोग्राम, जब इसको सीपीयू मिल जाता है, ठीक है। तो किसी भी प्रोसेस के लिए अगर किसी प्रोग्राम को प्रोसेस बनाना है, ठीक है, तो अगर हम बात करें तो प्रोसेस को कुछ कंप्यूटिंग रिसोर्सेज चाहिए। कंप्यूटिंग रिसोर्सेज का मतलब इसको रन करने के लिए कुछ सिस्टम रिसोर्सेज चाहिए, ठीक है। कौन कौन सा रिसोर्स, जैसे बहुत सारे रिसोर्स हैं, जैसे रैम, ठीक है, रैंडम एक्सेस मेमोरी, ठीक है, एक रिसोर्स है। तो कोई भी अगर प्रोसेस को रन कराना तो उसके लिए आपको रैम चाहिए। बिना प्रोसेस को रैम में लोड किए हुए, मेमोरी में लोड किए हुए प्रोसेस रन नहीं करेगा, ठीक है। उसी तरह से सीपीयू भी चाहिए, सीपीयू साइकिल जिसको बोलते हैं, ठीक है, कितना सीपीयू साइकिल चाहिए वो प्रोग्राम पे डिपेंड करेगा, ठीक है। तो प्रोसेस को सीपीयू भी चाहिए, क्योंकि जो कंप्यूटेशन होता है, ठीक है, वो कहाँ होता है? सीपीयू का यूज करके ही होगा, ठीक है। तो सीपीयू भी चाहिए, फिर बहुत सारा पेरिफेरल डिवाइसेज भी चाहिए, पेरिफेरल डिवाइसेज इनपुट आउटपुट के लिए या स्टोरेज के लिए, ठीक है। सो बहुत सारा peripheral device like the network card, hard disk चाहिए, प्रिंटर चाहिए, टर्मिनल चाहिए, स्क्रीन चाहिए, ठीक है। तो किसी भी प्रोसेस को रन करने के लिए बहुत सारा कंप्यूटिंग रिसोर्सेज चाहिए। तो अब क्वेश्चन यहाँ पे होता है कि ये कंप्यूटिंग रिसोर्सेज को कौन एलोकेट करेगा, right. So let us see कि ये प्रोसेस को कंप्यूटिंग रिसोर्स कैसे एलोकेट करता है और कौन इसको ये कंप्यूटिंग रिसोर्सेज एलोकेट करता है, क्योंकि जब तक ये रिसोर्सेज एलोकेट नहीं होगा तब तक ये प्रोसेस रन करना शुरू नहीं करेगा, right. So operating system basically is responsible for allocating resources to processes, ठीक है। और ऑपरेटिंग सिस्टम का जो स्पेशल पार्ट है जिसको हम लोग लिनक्स में डिस्कस करेंगे, kernel, this is basically responsible for allocating the system resources to the processes. अब सिस्टम में क्या होता है, सेवरल प्रोसेसेस हैं, ठीक है, एक नहीं कई प्रोसेसेस रन करते रहते हैं, ठीक है। तो जो रिसोर्सेज का एलोकेशन होगा वो इस तरीके से होना चाहिए कि सारे प्रोसेसेस को फेयर शेयर मिले, ठीक है। ऐसा नहीं कि एक प्रोसेस को सारा रिसोर्स मिल जा रहा, बाकी प्रोसेस क्या हो, हो रहे हैं, वो इंडेफिनेटली वेट कर रहे हैं, ठीक है। तो ये ऑपरेटिंग सिस्टम की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वो फेयर वे में रिसोर्सेज को एलोकेट करे, ताकि कोई भी जो प्रोसेस है वो सफ़र ना करे या उसका जो एग्जीक्यूशन है वो ऐसा ना हो कि उसको बहुत समय तक वेट करना पड़े या इंडेफिनेटली उसको वेट करना पड़े। तो बेसिकली ऑपरेटिंग सिस्टम और specially the kernel is basically responsible for allocating the resources to the different processes, ठीक है। सो हम लोग बेसिकली कर्नल के बारे में पढ़े हैं। Kernel is basically the part of the operating system, या इसको हम बोलते हैं कोर, या इसको हम बोले तो जो सबसे मेन जो पार्ट होता है ऑपरेटिंग सिस्टम का कर्नल, जो कि प्रोसेस को रिसोर्सेज एलोकेट करता है, ठीक है। बेसिकली आप बोल सकते हैं कि ये मैनेजर होता है रिसोर्सेज का। ये सारे जो रिसोर्सेज हैं सीपीयू, रैम या पेरिफेरल डिवाइसेज, उसको उसका मालिक अगर बोले या उसका मैनेजर बोले तो ये कर्नल है, ठीक है। अब ये इसी पे डिपेंड करता है कि कैसे ये रिसोर्सेज एलोकेट करता है। तो ये बेसिकली पॉलिसी बनाता है, उस पॉलिसी के अनुसार डिफरेंट डिफरेंट प्रोसेसेस को वो अपने पॉलिसी के हिसाब से रिसोर्सेज एलोकेट करता है। और रिसोर्स एलोकेशन इस तरह से ये करता है कि ये जो यूटिलाइजेशन है रिसोर्सेज का वो ऑप्टिमाइज हो जाए। ऑप्टिमाइज का मतलब कि वो मैक्सिमम यूटिलाइजेशन हो रिसोर्सेज का, लेकिन ये फेयर वे में एलोकेशन हो, ठीक है। सो यहाँ पे एक एग्जाम्पल लिया है, डायग्राम का थ्रू हम लोगों ने समझाया है कि ये बहुत सारे प्रोसेसेज हैं, यहाँ पे एन प्रोसेसेज हैं, ठीक है। अब ये सारे प्रोसेसेज को रन करने के लिए क्या चाहिए, रिसोर्सेज चाहिए। ये resources like the CPU, RAM, ये मेमोरी चाहिए, मेमोरी का मतलब जनरली रैम, सीपीयू और physical and logical resources like the you know the printer, प्रिंटर अगर चाहिए या हार्ड डिस्क चाहिए तो ये सब पेरिफेरल जो रिसोर्सेज हैं वो हैं, ठीक है। तो ये रिसोर्सेज कौन एलोकेट कर रहा है, वो कर्नल, जो लिनक्स कर्नल है, ये बेसिकली ये इनको रिसोर्सेज एलोकेट करेगा। वो डिसाइड करेगा कि ये रिसोर्सेज जो हैं, क्योंकि ये resources number of resources limited है, प्रोसेसेस तो बहुत सारे हैं, तो किस वे में इसको एलोकेट करे कि ये जो यूटिलाइजेशन है रिसोर्सेज का वो मैक्सिमम हो जाए, ठीक है, मतलब जो रिसोर्स एलोकेशन है वो ऑप्टिमाइज हो जाए, ठीक है। So this is basically about the processes in Linux. तो कर्नल जो होता है लिनक्स कर्नल बेसिकली प्रोसेसेस को मैनेज करता है, ये डिसाइड करेगा कैसे ये रिसोर्स एलोकेशन होता है। सो कर्नल के पास बहुत सारे पॉलिसीज होते हैं, उस पॉलिसीज का यूज करके ये रिसोर्स एलोकेशन करता है, ठीक है। सो नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग देखेंगे कैसे different type of processes discuss करेंगे, ठीक है। अभी हम लोगों ने प्रोसेस देखा, नेक्स्ट लेक्चर हम लोग देखेंगे different type of processes, right. Thank you.